नियुक्त के नाँ से जानते हैं जो आसम श्टेक्ट की करिंगोरी डिश्टिक में स्तीफ है क्या उसको आसम गश्यात्य वीडियो नौब्रेंट की ऐटेंशन की जरूरत है आज की वीडियो स्वन्बिल की वेरियस एस एस्पेक्ट्स को सामने रखते हुए रहेगा तो असलाम अलेकुमें नमस्कार दूस्तों, माइनेम इस अर्षाफ और वेलकम यू टो माई चैनल, लार्ण इट, आएए वीडियो शुरू करते हैं तो आएए पहले सौनबिल को अच्छे से जानते हैं करिमगल्स टाउन से सौनबिल आसानी से पहुचा जा सकता है जो लगबग वान आवार के ड्राइबिंग समय के साथ सिर्फ 43 किलोमेटर दूरी पर है सौनबिल इस बेस्ट बिजिटेड डिरिंग रहिनी सीजन जो मार्च के बाद से विंटर की शुरुवाती तक होती है सौनबिल एक फ्रेश वाटर लेक है जो 3000 हेक्टर से भी ज्यादा में फैली हुई एक वैटलेंड है सौनबिल करिमगल्स डिस्टिक के तीन MLA कॉंस्टिवेंस जैसे की साथ करिमगल्स बदरपूर और राथावाडी तक फैली हुई है ये ग्रीनारी के साथ साथ इसकी येस्ट और वैस्ट बोट साइड से हिल से गिरे हुए एक वैटलेंड है वैटलेंड के सबसे अनोखे पहलूँ में से एक ये है कि ये मार्च तक सर्दियों के दोरान राइस कल्टिवेशन के लिए फार्मलेंड यानि खेद बन जाती है और साल के दूसरे बाग में लेक में बदल जाती है सौनबिल, फिशेस, रेप्टाइल्स और माइग्रेटरी बाट्स के डाइवर्सिटी होम है सौनबिल को 32 डिफरेंट फेमिली की 99 बाट्स स्पेसिस का होम बताय जाता है जिन में से 39 वाटर बाट्स, 17 वाटर डिपेंडेंट बाट्स और 37 टेल्स्टेरियल बाट्स रहे है यहां तक सौनबिल हर साल 3 महिने के लिए दुनिया का सबसे मिस्टिवियस माइग्रेंट साइवरियन बाट्स की भी होस्ट करती है पूरी दुनिया बाट्स से बाट्स की लगबग 1100 व्रजाती पाई जाती है जिन में से सबसे खास और मिस्टिवियस साइवरियन ब्रेंज को माना जाता है जिसका हमारे देश से एक खास लगाओ है ये बार्ड्स आम तोर पर राशिया की साइविरिया में पाई जाती है जो अपनी थंड के लिए जाना जाता है इसलिए ये साइविरियन बार्ड्स वहाँ पे थंड पढ़ने से दूसरे जगा पर चले जाते हैं 2020 की एक रिपूर्ट की अनुसार पूरी दुनिया में लगबख सिर्फ 3200 साइविरियन बार्ड्स ही बचे हुए है सर्दियों की मोसम में ये बार्ड्स 1000 किलोमेटर लंबी दूरी 100 किलोमेटर पर आवार की हिसाब से पार करके इंडिया पकिस्तान चायना में आके पूछते हैं राज़स्तान की कियोल एडियो नेशनल पार्क में भी इन माइगरेंट बार्ड्स हर साल साइविरिया की मुश्किल ठंच से बचने के लिए आते हैं ये बाट्स से इविरिया से मीड औक्टूबर में उड़ान बढ़ते है और इजिसमेस के लिए पोपिलार है several hundred fish species भी यहाँ पाई जाती है यह Southern Assam में पूरे जिले में fish production की सबसे important sources में से एक है various birds और fish species के गर होने के अलावा sunbill कई hazel trees का भी गर बताया जाता है dry और wet seasons में hazel trees और merged hazel trees locals और tourist के लिए attraction point होता है इसके अलावा lake के पास sunset और sunrise आपको अलग-अलग तरीकों से reflect होने वाली sunrise के साथ colorful view देखने को मिलता है इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए करिमगंज की deputy commissioner म्रेदुल यादब ने Assam government की transformation and development department को जिले में sunbill को tourist destination की रूप में develop करने के लिए 60 करूल रूपे का proposal बेजा है कुछ ही महिने पहले लोगसभा में करिमगंज के संगसत क्रिपनात माला के एक सवाल की जवाब में minister of state in the ministry of environment, forest and climate change अश्विनी कुमार चोबे ने ये बताया कि Assam government की तरफ से sunbill की संगरंगंगंद के लिए funds मांगने का कोई proposal आया ही नहीं क्यों आएगा भाई, क्यों कोई proposal बेजा जाएगा Sunbill तो पराक्वली में है ना समादेओ लेक के शैलनेस रेनी सीजन्स में इसे अबारफ्लो कर देती है और पानी काकरा रिबर के तुरू खुशियारा नदी से मिलती है और फिर बंगलादेश में बेह जाती है एन्भरमेंटेलिस्ट ने टाइम टू टाइम नौटिस्ट की सबसे बड़े वेटलेंड को लेकर सरकार की इगनोरेंस पर चिंता भी जताई है हालाकि लेटर ओन M.O.S. अश्विनी कुमार चोबे ने इंफर्म किया कि सौनबिल में असाम गुब्मेंट, दे स्टेज फिशरी डिपर्टमेंट और स्टेज तौरिजम डिपर्टमेंट ने कुछ डेवलाप्मेंट वार्क्स को इनिशिट किया है United Nations Development Program के रिशर्चर्स मोहराना चोजरी, दिपोक कुमार और अशोक रठोन ने उनके एक रिशर्च हमबर्ग युनिवर्सिटी जार्मानी द्वारा एंडोर्ज एक स्टार्डी Valuation of Ecosystem Services and Benefits of Sunbill Wetland 2020 में ये एस्टिमेट किया है कि Sunbill की Monetary Value Minimum 6,530 रुपीज पर हेक्टर पर यर्ट से मेक्सिमान 22,4537 रुपीज है Researchers का मानना ये भी रहा है कि Sunbill में रेमसर Designated Wetlands of International Importance में लिस्टेड होने का भी Potentiality है रेमसर साइट क्या है? रेमसर Convention actually existence में आया है 1971 में जो एक Intergovernmental Treaty बैसिकली एक संधी है जो Wetlands और Wetlands के Resources की Conservation और Wetlands की Wise Use के लिए National Action और International Cooperation के लिए Framework प्रोबाइड करती है Researcher मुहारण चोद्जी ने ये भी कहा है कि जैसे कि Sunbill, Fishes, Reptiles और Migratory Birds की Diversity Home है So Infrastructure Development के अलावा Long Term Goal के लिए Ecosystem की Sustainable Maintenance पर भी ध्यान दिया जाना चाहिए Researcher का मानना ये भी रहा है कि Sunbill offers Ecosystem Services जो ना ही सिर्फ Climate Changes को कम करने में मदद करती है On the contrary, Climate Related Risk Reduction में Natural Solution में भी मदद करती है So in सब चीजों को Consider करते हुए आपको क्या लगता है कॉमेंट सेक्षन में बताइए कि आपने आगर वो वीडियो भी नहीं देखिए तो Link Description और Comment Section में मिल जाएगा So आप वो वीडियो भी देख सकते हैं आज की वीडियो यही तो वीडियो अच्छी और informative लगी तो वीडियो को लाइक किजिए Comment Section में Comment किजिए और Channel को Please Subscribe किजिए Thank you for watching my वीडियो मिलेंगे किसी दूसरे वीडियो में सब तक Goodbye, Take Care, Allah Hafiz, Jai Hind